नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप लोगों का आपके अपने इस बैंको कोचिंग के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में स्वागत है। दोस्तों, हमने Rajasthan Geography है, उस ज्योग्राफी की शुरुआत कर रखी थी और इसमें कुछ बेसिक बातें हैं वो हमने देखिए दोस्तों पढ़ लिए। आज हम यहाँ से देखिए नई शुरुआत करते हैं Rajasthan Geography में। तो देखिए दोस्तों, यहाँ से हम आज यहाँ से राजस्थान की ज्योग्राफी को आगे पढ़ते हैं। तो यहाँ से आपको सबसे पहले देखिए राजस्थान है, इस राजस्थान का यहाँ से नामकरण है वो पढ़ना है। राजस्थान का नामकरण कि जो आपका राजस्थान है, इस राजस्थान का नामकरण है वो देखिए किस प्रकार से प्राप्त होता है। तो मित्रों यहां से आप देखिए सबसे पहले ध्यान रखिएगा कि राजस्थान का जो नामकरण है वो किस प्रकार से प्राप्त होता है। देखिएगा, सबसे पहले अगर हम ऋग्वेद की बात करें, अगर ऋग्वेद की बात करते हैं तो ऋग्वेद में राजस्थान का नाम है वो देखिए क्या प्राप्त होता है, तो याद रखना है ब्रह्मव्रत। क्या प्राप्त होता है? ब्रह्मव्रत प्राप्त होता है। और यदि हम वाल्मीकि जी की बात करते हैं तो वाल्मीकि जी है, इन्होंने राजस्थान का जो नाम है वो नाम क्या दिया था, तो यहां पर आपको याद रखना है मरुकांतर। क्या नाम दिया था? मरुकांतर। यानी ऋग्वेद में राजस्थान का नाम ब्रह्मवर्त मिलता है, जबकि वाल्मीकि जी ने राजस्थान का जो नाम है वो क्या दिया था, तो मरुकांतर नाम दिया था। उसके बाद में देखिए दोस्तों आगे हम बात करते हैं कि आपके सामने एक रचना है जिसका नाम है तारीख ए राजस्थान। मित्रों यहां से सबसे पहले आपके सामने एक रचना है जिसका नाम है तारीख ए राजस्थान। कौन सी रचना है? तारीख ए राजस्थान। ये जो तारीख ए राजस्थान है ये रचना किसकी है, तो यहां पर आपको याद रखना है कालीराम कायस्थ। क्या याद रखना है? कालीराम कायस्थ। ये जो कालीराम कायस्थ है इन्होंने तारीख ए राजस्थान है वो लिखे थे। उसके बाद में यहां पर आपको एक ध्यान रखना है मुहणोत नैणसीरी ख्यात। मुहणोत नैणसी, मुहणोत नैणसीरी ख्यात। तो मुहणोत नैणसीरी जो ख्यात है वो ख्यात किसके द्वारा लिखी गई, तब यहां से आपको याद रखना है मुहणोत नैणसी, मुहणोत नैणसी। उसके बाद में यहां से आपको एक रचना और याद रखनी जिसका नाम है कुवलया माला। कौन सी रचना? कुवलिया माला। ये कुवलिया माला है ये किसकी है, तो याद रखना है उद्योधन सूरी की है।
उद्योधन सूरी की। तो यहां से हमें यह ध्यान रखना है कि तारीख ए राजस्थान, मोणोत नैण श्री ख्यात और कुवलिया माला, ये तारीख ए राजस्थान है, ये तो कालीराम कायस्थ की है और मोणोत नैण श्री ख्यात है वो नैणसी की है, जबकि कुवलिया माला है ये उद्योधन सूरी की है। इन तीनों रचनाओं में, इन तीनों रचनाओं में जो राजस्थान है, इस राजस्थान का जो नाम है वो नाम आपके सामने राजस्थान ही मिलता है। यानी राजस्थान का नाम राजस्थान है वो कौन सी रचना में मिलता है? तो तारीख राजस्थान, मोणोत नैण सीरी ख्यात और कुवलिया माला, इनमें राजस्थान का नाम मित्रों आपके सामने क्या मिलेगा? राजस्थान मिलेगा। उसके बाद में आप ध्यान दीजिए कि 625 ईस्वी में, 625 ईस्वी की जब बात करोगे तो 625 ईस्वी में आपके सामने एक अभिलेख मिलेगा और उस अभिलेख का नाम है बसंतगढ़ अभिलेख। कौन सा अभिलेख है? बसंतगढ़ अभिलेख। ये जो बसंतगढ़ अभिलेख है यहां पर आपके सामने खिम्मल माता है, खिम्मल माता, खिम्मल माता या सिमल माता, सिमल माता। तो खिम्मल माता या जो सिमल माता है, यहां पर आपके सामने एक बसंतगढ़ अभिलेख प्राप्त होता है 625 का। तो 625 ईस्वी के बसंतगढ़ अभिलेख में, यानी अभिलेख से जो खिम्मल माता है वहां से राजस्थान का नाम क्या प्राप्त होता है, तब आपको याद रखना है राजस्थानियादित्य। मित्रों यहां से नाम क्या प्राप्त होगा? राजस्थानियादित्य। तो यहां पर हमें यह जरूर ध्यान रखना है कि 625 ईस्वी में जो बसंतगढ़ अभिलेख है वहां पर खिम्मल माता या सिम्मल माता से राजस्थान का जो नाम है वो राजस्थान का नाम सबसे पहले क्या प्राप्त होता है? राजस्थानियादित्य प्राप्त होता है। तो मेरे प्यारे मित्रों यहां से आप एक एक पॉइंट को पहले क्लियर कीजिए कि ऋग्वेद है, उस ऋग्वेद में राजस्थान का नाम है वो ब्रह्मवर्त प्राप्त होता है, जबकि वाल्मीकि जी हैं, उस वाल्मीकि जी ने राजस्थान का नाम मरुकांतर नाम दिया था। फिर तारीख ए राजस्थान, मुणुत नैण श्री ख्यात और कुवलिया माला में राजस्थान का नाम क्या प्राप्त होता है? राजस्थान प्राप्त होता है। ये तारीख ए राजस्थान कालीराम कायस्थ की है और मुणुत नैण श्री ख्यात मुणुत नैण सी की है और कुवलिया माला है वो उद्योधन सूरी की है। तो इनमें राजस्थान का नाम है वो राजस्थान प्राप्त होता है।
उसके बाद में मित्रों आगे हम चलते हैं, आगे यहां से चलते हैं कि राजस्थान का और देखिए नाम है वो क्या प्राप्त होता है और कहां से प्राप्त होता है। देखिएगा यहां पर सबसे पहले आपके सामने देखिए एक व्यक्ति का नाम लिख रहा हूं जिसका नाम है जॉर्ज थॉमस। जॉर्ज थॉमस, ठीक है। उसके बाद में मैंने आपके सामने यहां पर दूसरे व्यक्ति का नाम लिख दिया, यहां पर कर्नल जेम्स टॉड, यहां पर है कर्नल जेम्स टॉड, ये कर्नल जेम्स टॉड है। अब ध्यान दीजिए कि कर्नल जेम्स टॉड और जॉर्ज थॉमस, यानी ये तो है जॉर्ज थॉमस और ये है कर्नल जेम्स टॉड, इन दोनों की स्थिति को समझना। देखिए यानी जॉर्ज थॉमस हैं, इस जॉर्ज थॉमस ने यानी यहां पर सबसे पहले सन 1800 ईस्वी में, सन 1800 ईस्वी में जो राजस्थान है उस राजस्थान का नाम देखिए क्या दिया था, राजस्थान का नाम इन्होंने क्या दिया था। तो राजस्थान का देखिए 1800 ईस्वी में सर्वप्रथम जो नाम है, सर्वप्रथम जो नाम है वो नाम 1800 ईस्वी में जॉर्ज थॉमस ने दिया था राजपुताना। क्या दिया था? राजपुताना। ये राजपुताना शब्द का प्रयोग राजस्थान के लिए सबसे पहले कौन करता है? जॉर्ज थॉमस करता। कब करता है? 1800 ईस्वी में करता है। तो जॉर्ज थॉमस ने राजस्थान का सबसे पहले जो नाम दिया था वो सन 1800 ईस्वी में नाम क्या दिया था? तो यहां पर ध्यान रखना राजपुताना। क्या दिया था? राजपुताना। इस राजपुताना नाम की जो हमें जानकारी मिलती है मित्रों, वो जानकारी देखिए हमें कहां से मिलती है। तो ध्यान रखिएगा कि सन 1805 ईस्वी में, 1805 ईस्वी में यहां पर विलियम जो फ्रैंकलिन है, विलियम फ्रैंकलिन, ये जो विलियम फ्रैंकलिन है, इस विलियम फ्रैंकलिन ने एक पुस्तक लिखी थी। क्या लिखी थी? एक पुस्तक लिखी थी। और उस पुस्तक का देखिए नाम क्या था, तो यहां पर याद रखना the memoirs, the memoirs of mister, the memoirs of mister, mister George Thomas, यानी the memoirs of mister George Thomas जो पुस्तक है, ये पुस्तक मित्रों आपके सामने देखिए है किसकी, तो याद रखना है विलियम फ्रैंकलिन की। यानी विलियम फ्रैंकलिन ने सन 1805 ईस्वी में एक पुस्तक लिखी थी और पुस्तक का नाम था the memoirs of mister George Thomas. और इस पुस्तक से हमें यह जानकारी मिलती है कि राजस्थान का सन 1800 ईस्वी में जॉर्ज थॉमस है, इन्होंने राजस्थान का नाम राजपुताना नाम दिया था। अब आप एक कड़ी के आधार पर इनको याद कीजिए कि जॉर्ज थॉमस है, इन्होंने राजस्थान का सबसे पहले सन 1800 ईस्वी में जो नाम दिया था वो राजपुताना नाम दिया था। इस राजपुताना नाम जो दिया था जॉर्ज थॉमस ने 1800 ईस्वी में, इनकी जानकारी हमें विलियम फ्रैंकलिन के द्वारा 1805 में एक पुस्तक लिखी थी। और इस 1805 में जो विलियम फ्रैंकलिन है इनके द्वारा जो पुस्तक लिखी थी और उस पुस्तक का नाम है the military memoirs of mister George Thomas, of mister George Thomas. तो the military the memoirs of mister George Thomas है, ये पुस्तक विलियम फ्रैंकलिन लिखता है और इस पुस्तक से हमें यह जानकारी मिलती है कि जॉर्ज थॉमस नाम का जो व्यक्ति था इन्होंने राजस्थान के लिए सबसे पहले राजपुताना शब्द का प्रयोग किया था। ये जो जॉर्ज थॉमस है ये कहाँ का व्यक्ति था, तो आपको याद रखना है ये आयरलैंड का व्यक्ति था। कहाँ का व्यक्ति था ये? आयरलैंड का व्यक्ति था, जिन्होंने राजपुताना नाम राजस्थान के लिए रखा था। कब? 1800 में, जिसकी जानकारी 1805 की जो विलियम फ्रैंकलिन की पुस्तक है जो the military of memories the memoirs of mister George Thomas है, उसमें ये जानकारी मिलती है। उसके बाद में देखो दोस्तों यहां से आगे हम देखें तो कर्नल जेम्स टोड है, ये कर्नल जेम्स टोड देखिए कहां का था, तो ये तो याद रखना ये एलिंगस्टन का था। एलिंगस्टन यानी इंग्लैंड का व्यक्ति था, एलिंगस्टन इंग्लैंड का। और इस कर्नल जेम्स टोड है, इस कर्नल जेम्स टोड को कहा जाता है घोड़े वाले बाबा, घोड़े वाले बाबा, इसको घोड़े वाले बाबा कहा जाता है। इसी कर्नल जेम्स को राजस्थान इतिहास का पिता कहा जाता है, राजस्थान इतिहास का पिता। तो राजस्थान इतिहास का पिता है वो कर्नल जेम्स टोड को कहा गया है और घोड़े वाले बाबा है वो कर्नल जेम्स टोड को कहा गया है।
अब इस कर्नल जेम्स टोड कहां का था? तो ये एलिंगस्टन इंग्लैंड का व्यक्ति था। और इस कर्नल जेम्स टोड ने यानी राजस्थान का सबसे पहले नाम देखिए क्या दिया था? राजस्थान नाम दिया था। क्या नाम दिया था? राजस्थान नाम। राजस्थान के अलावा इन्होंने रायथान शब्द का प्रयोग किया। रायथान के अलावा इन्होंने रजवाड़ा शब्द का प्रयोग किया था। रायथान, रजवाड़ा व राजस्थान शब्द का प्रयोग वो किसने किया था? तो यहां पर आपको ध्यान रखना किसने किया था? कर्नल जेम्स टोड ने। तो कर्नल जेम्स टोड ने राजस्थान का सबसे पहले नाम देखिए आपके सामने क्या दिया? राजस्थान नाम दिया, रायथान नाम दिया और रजवाड़ा नाम दिया। ये नाम इन्होंने कब दिया था? तो याद रखना है अठारह ईस्वी में ये नाम दिया था। देखो 1800 ईस्वी में हम देखें तो 1800 ईस्वी में देखिए जॉर्ज थॉमस है, इन्होंने तो राजस्थान का नाम राजपुताना नाम दिया। और यहां से जब हम ये देखें, यहां से जब हम ये देखें कि कर्नल जेम्स टोड है, इन्होंने अठारह ईस्वी में राजस्थान का नाम सबसे पहले राजस्थान, राजस्थान व रजवाड़ा नाम दिया था। अब ये राजस्थान जान, राजस्थान नाम जो दिया था आपके सामने कर्नल जेम्स टोड ने, इनकी जानकारी हमें देखिए कहां से मिलती है? तो इनकी जानकारी इसी कर्नल जेम्स टोड की आपके सामने एक पुस्तक आती है। क्या आती है मित्रों? पुस्तक आती है। और उस पुस्तक का नाम देखिए क्या रहता है, तो यहां से आप याद कर सकते हैं the annals, the annals and antiquities, antiquities of Rajasthan. देखिए the annals and antiquities of Rajasthan, इस पुस्तक का प्रयोग देखिए कौन करता है? अठारह ईस्वी में कर्नल जेम्स टोड करता है। और इसी पुस्तक से हमें यह जानकारी मिलती है कि सन अठारह ईस्वी में जो कर्नल जेम्स टोड या जो घोड़े वाले बाबा हैं या राजस्थान इतिहास का जो पिता है, इसने राजस्थान का नाम है वो सबसे पहले राजस्थान नाम दिया था, जिसकी जानकारी the annals and antiquities of Rajasthan पुस्तक से हमें मिलती है। इस एनाल्स पुस्तक की बात करते हैं मित्रों, तो याद रखना कि इनका जो संपादन है वो संपादन देखिए किसने किया था। तो यहां से आपको याद रखना कि इनका जो संपादन किया था वो किसने किया था, तो याद रखना है विलियम क्रुक ने किया। किसने किया था? विलियम क्रुक ने, यानी संपादन करता है विलियम क्रुक। और इसका जो हिंदी अनुवाद है वो देखिए आपके सामने कौन करते हैं, एनाल्स पुस्तक का हिंदी अनुवाद, हिंदी अनुवाद आपके सामने देखिए कौन करते हैं, तो याद रखना है आपको गौरी शंकर, गौरी शंकर हीराचंद ओझा, गौरी शंकर हीराचंद ओझा हैं। इन्होंने देखिए राजस्थान में जो आपके सामने ये कर्नल जेम्स टोड ने जो राजस्थान नाम दिया था the annals and antiquities of Rajasthan पुस्तक, इस पुस्तक का जो हिंदी अनुवाद करते हैं वो गौरी शंकर हीराचंद ओझा जी करते हैं। ये गौरी शंकर हीराचंद ओझा जी हैं, ये रोहिड़ा गांव के हैं। कौन से गांव के हैं? रोहिड़ा गांव। और रोहिड़ा गांव आपको राजस्थान में मिलेगा सिरोही जिले में। ध्यान रखिएगा राजस्थान पुलिस की दृष्टि से इंपॉर्टेंट प्रश्न आ रहा भाई, राजस्थान पुलिस की दृष्टि से इंपॉर्टेंट प्रश्न आ रहा है कि the annals and antiquities of Rajasthan पुस्तक किसकी है, तो याद रखिए कर्नल जेम्स टॉड की है। और the annals and antiquities of Rajasthan पुस्तक है, इस पुस्तक का संपादन कौन करता है? विलियम क्रुक करता है। और इस the annals and antiquities of Rajasthan पुस्तक का हिंदी अनुवाद कौन करते हैं? गौरी शंकर हीराचंद ओझा जी करते। और ये ओझा जी कहां से संबंधित है? रोहिड़ा गांव सिरोही से। अब आपसे दो तरीके से यहां से प्रश्न पूछेगा, ध्यान से देखिएगा। एक तो पूछेगा कि कर्नल जेम्स टोड की पुस्तक दी एनाल्स पुस्तक है, इसका हिंदी अनुवाद किसने किया? तो याद रखना गौरी शंकर हीराचंद ओझा ने किया। इस गौरी शंकर हीराचंद ओझा का संबंध कौन से जिले से? तो देखिए कौन से जिले, सिरोही जिले से। सिरोही जिले में गांव है रोहिड़ा गांव, वहां से इनका संबंध है। तो इतनी बात दिमाग में रहेगी। उसके बाद में देखिएगा कि जो गौरी शंकर हीराचंद ओझा है, जो आपके सामने गौरी शंकर हीराचंद ओझा है, इस गौरी शंकर हीराचंद ओझा से देखिए आपसे और प्रश्न क्या करेगा, तो यहां से देखिए गौरी शंकर जो हीराचंद ओझा हैं, इन ओझा को देखिए आपके सामने क्या कहा जाता है, तो याद रखना इसको राजस्थान का गिबन कहा जाता है। क्या कहा जाता है मित्रों? राजस्थान का गिबन। ध्यान रखिएगा कि राजस्थान का गिबन किसे कहा जाता, तो याद रखना है ओझा जी को कहा जाता है। उसके बाद में आपसे ये कहा जाएगा कि ये जो ओझा है, इस ओझा को देखिए राजपुताना इतिहास का पिता कहा जाता है। राजपुताना इतिहास का पिता, राजपुताना इतिहास का पिता है वो किसे कहा जाता है? तो राजपुताना इतिहास का पिता वो गौरी शंकर हीराचंद ओझा जी को कहा जाता है। उसके बाद में ध्यान दीजिए कि यहां पर आपके सामने देखिए जो the annals and antiquities of Rajasthan पुस्तक है, इस पुस्तक का जो हिंदी अनुवाद करता है वो हिंदी अनुवाद तो देखिए कौन करता है, गौरी शंकर हीराचंद ओझा, इनका संपादन करता विलियम क्रुक। लेकिन इस the annals and antiquities of Rajasthan पुस्तक है, यानी हम इसको शॉर्ट में बोल सकते हैं एनाल्स। इस एनाल्स का यदि हमसे दूसरा नाम पूछे, दूसरा नाम पूछे तो इसका दूसरा नाम देखिए क्या है, देखना इनका दूसरा जब नाम आप यहां से देखोगे तो इसका दूसरा नाम देखिए क्या आपको मिलता है। तो यहां से आप ध्यान रखिएगा, इसका दूसरा नाम है the central, the central and western, the central and western Rajput state of India. मित्रों यहां से ये प्रश्न एग्जाम की दृष्टि से इंपोर्टेंट रहेगा। राजस्थान पुलिस के जितने भी बच्चे इस वीडियो को देख रहे हैं वो इस प्रश्न को थोड़ा सा ध्यान से पढ़ करके जाए। यानी आपसे ये पूछे कि the annals and antiquities of Rajasthan पुस्तक किसकी है, तो कर्नल जेम्स टोड की है। और इस पुस्तक का संपादन कौन करता है, विलियम क्रुक करता है। इसका हिंदी अनुवाद कौन करता है, गौरी शंकर हीराचंद ओझा करते हैं। लेकिन यहां से आपसे ये कहें कि the annals and antiquities of Rajasthan पुस्तक है, इस पुस्तक का दूसरा नाम क्या है, तो यहां से मित्रों याद रखिएगा इसका दूसरा नाम आप बताओगे the central and western Rajput state of India, the central and western Rajput state of India. ये इस एनाल्स पुस्तक का मित्रों आपके सामने दूसरा नाम है। तो ये कर्नल जेम्स टोड और जॉर्ज थॉमस से संबंधित दो बातें हमने पढ़ी कि जॉर्ज थॉमस ने 1800 ईस्वी में देखिए राजस्थान का नाम राजपुताना नाम <coughs> दिया था, जिसकी जानकारी हमें 1805 ईस्वी में जो विलियम फ्रैंकलिन है उसके द्वारा एक पुस्तक लिखी जाती है the memoirs of mister George Thomas. उस पुस्तक में हमें यह जानकारी मिलती है कि जॉर्ज थॉमस है जो आयरलैंड का व्यक्ति था, इन्होंने राजस्थान के लिए सबसे पहले राजपुताना शब्द का प्रयोग किया था। इन्होंने राजस्थान का नाम राजपुताना नाम दिया था। फिर colonel James colonel James Tod है, इस कर्नल जेम्स टोड ने सन अठारह ईस्वी में राजस्थान का नाम सबसे पहले राजस्थान नाम दिया था। इसके अलावा इन्होंने रायथान और रजवाड़ा नाम है वो दिया था, जिसकी जानकारी इस कर्नल जेम्स टोड की पुस्तक the annals and antiquities of Rajasthan पुस्तक है, उस पुस्तक में हमें मिलती है। इस पुस्तक का संपादन करता है विलियम क्रुक और इसका हिंदी अनुवाद करता गौरी शंकर हीराचंद ओझा, जो रोहिड़ा गांव सिरोही का था।
उसके बाद में हमें यह ध्यान रखना कि the annals and antiquities of Rajasthan पुस्तक है, इस पुस्तक का हिंदी अनुवाद तो देखिए गौरीशंकर हीराचंद ओझा ने किया, लेकिन इसका दूसरा नाम क्या है तो यहां से याद रखना the central and western Rajput state of India है। उसके बाद में गौरीशंकर हीराचंद ओझा है, इसको तो कहा जाता है आपके सामने राजपुताना इतिहास ग्रंथ का पिता, और इसी ओझा को कहा जाता है आपके सामने राजस्थान का गिबन, और कर्नल जेम्स टोड को कहा जाता है घोड़े वाले बाबा और राजस्थान इतिहास का पिता। ये आपको ध्यान रखना। और कर्नल जेम्स टोड है ये कहाँ का था तो याद रखना ये एल्फिंस्टन इंग्लैंड का निवासी था। इतनी बात आपकी क्लियर हुई। अब देखिए यहां से थोड़ी सी दो बातें आप यहां से और देखिए, यहां से दो बातें आप और देखिए कि जो कर्नल जेम्स टोड है, ये जो कर्नल जेम्स टोड है, इस कर्नल जेम्स टोड ने राजस्थान है, इस राजस्थान में आपके सामने एक चोटी है जिसका नाम है आपके सामने गुरु शिखर, गुरु शिखर, गुरु शिखर, यानी राजस्थान में ये एक चोटी है जिसका नाम है गुरु शिखर चोटी। और ये गुरु शिखर चोटी देखिए आपके सामने है कहां पर, तो याद रखना है आपको माउंट आबू में। और माउंट आबू है वो कहां है तो याद रखिएगा ये सिरोही जिले में। इस कर्नल जेम्स टोड ने इस गुरु शिखर चोटी को जो माउंट आबू सिरोही है, उस माउंट आबू सिरोही में जो आपके सामने चोटी है, इस चोटी को कहा था संतों का शिखर। क्या कहा था इनको? संतों का शिखर कह करके पुकारा था। यानी कर्नल जेम्स टोड है, इन्होंने इस गुरु शिखर चोटी को क्या कहा था? संतों का शिखर कहा था। लेकिन इसी कर्नल जेम्स टोड ने देखिए आबू पर्वत को क्या कहा था, तो आबू पर्वत के लिए भी आप एक शब्द ध्यान रखिए, आबू पर्वत को इन्होंने क्या कहा था, तो याद रखना इसको हिंदू ओलंपस के नाम से कह करके पुकारा था, हिंदू ओलंपस या फिर इनको इन्होंने देव पर्वत के नाम से कह करके पुकारा था। तो कर्नल जेम्स टोड है, इस कर्नल जेम्स टोड ने आपके सामने देखिए क्या कहा था, आबू पर्वत को हिंदू ओलंपस या देव पर्वत के नाम से कह करके पुकारा था। तो ये बात भी आप ध्यान रखें, इनका भी आप यहां से स्क्रीनशॉट है वो ले ले, तो स्क्रीनशॉट ले ले आप इसका, स्क्रीनशॉट ले लिया आपने। अब देखिए आगे की बात यहां से और समझिए, यानी यहां से आप आगे की बात और समझिएगा। यहां से देखिए जो आपका राजस्थान है, जो आपके सामने जो राजस्थान है, इस राजस्थान के लिए यानी राजस्थानी भाषा में ध्यान रखिए मित्रों, राजस्थानी भाषा में राजस्थानी भाषा में देखिए राजस्थानी शब्द का सबसे पहले प्रयोग किसने किया? राजस्थानी भाषा के लिए यानी राजस्थान का, राजस्थानी भाषा में राजस्थानी शब्द का प्रयोग किसने किया था? तो राजस्थानी शब्द का सबसे पहले जो प्रयोग करता है वो कौन करता है? तो यहां से आप याद रखिएगा George Abraham Grierson. George Abraham Grierson यानी जॉर्ज अब्राहम जो ग्रियर्सन है, जॉर्ज अब्राहम जो ग्रियर्सन है, इस ग्रियर्सन ने यानी जॉर्ज अब्राहम ग्रियर्सन है, इन्होंने राजस्थानी भाषा में राजस्थानी शब्द का सबसे पहले प्रयोग किया था सन 1912 ईस्वी में। तो यानी राजस्थानी भाषा में राजस्थानी शब्द का सबसे पहले प्रयोग कौन करता है? जॉर्ज अब्राहम ग्रियर्सन करता। और ये राजस्थानी भाषा के लिए राजस्थानी शब्द का प्रयोग सबसे पहले सन 1912 ईस्वी में जॉर्ज अब्राहम ग्रियर्सन करता है। तो ये बात तो मित्रों आपके सामने राजस्थान के नामकरण से संबंधित हो चुकी है, यानी राजस्थान के नामकरण से संबंधित। अब यहां से देखिए आगे मैं आपको दो चार बातें और बता देता हूं इस राजस्थान के नामकरण से संबंधित। देखो जब हम यहां से देखिए राजस्थान है, इस राजस्थान का एकीकरण पढ़ते हैं, राजस्थान का एकीकरण। तो राजस्थान का एकीकरण देखिए मित्रों यहां से आपके सामने 18 मार्च से शुरू होता है। ये 18 मार्च सन 1948 से शुरू होता है और आपके सामने ये 1 नवंबर 1956 तक चलता है और 1956 तक ये आपके सामने सात चरणों में पूर्ण होता है। कितने चरणों में पूर्ण होता है? सात चरणों में पूर्ण होता है। अब ध्यान रखिएगा कि राजस्थान एकीकरण का जो आपके सामने दूसरा चरण है, दूसरा चरण, ये दूसरा चरण शुरू होता है आपका 25 मार्च 1948 को। 25 मार्च 1948 को राजस्थान एकीकरण का दूसरा चरण है वो शुरू होता है। और इस समय आप ये देखोगे कि 25 मार्च 1948 को जब राजस्थान एकीकरण का दूसरा चरण शुरू होता है तो उस समय राजस्थान का नाम है वो आपके सामने राजस्थान संघ के नाम से प्राप्त होता है, राजस्थान संघ के नाम से प्राप्त होता है। लेकिन जब 1 नवंबर 1956 को राजस्थान का एकीकरण पूर्ण हो गया था तो उस दिन राजस्थान का नाम राजस्थान नाम है वो रखा जाता है। और इस दिन से लेकर के आज तक, आज तक की बात करते हैं तो आज तक राजस्थान का नाम राजस्थान ही प्राप्त होता है।
यानी राजस्थान का नाम राजस्थान ही प्राप्त होता है 1 नवंबर 1956 से लेकर के आज तक। अब यहां से मित्रों ध्यान ये रखना है कि जो राजस्थान है, जो राजस्थान है, इस राजस्थान में हम वर्तमान की स्थिति देखें तो वर्तमान में आपके पास देखो कितने जिले, 33 जिले, कितने जिले, 33 जिले। लेकिन यहां से इन 33 जिलों में से आपसे देखिए कंडीशन क्या पूछेगा कि 33 जिले, लेकिन राजस्थान के एकीकरण से पहले, यानी राजस्थान के एकीकरण से पहले की बात करते तो पहले राजस्थान में जिलों की संख्या कितनी थी, तो वहां पर मित्रों आपको याद रखना 25 जिलों की संख्या थी। ध्यान रखिएगा, एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट चीज है कि राजस्थान के एकीकरण से पहले या 1948 से पहले राजस्थान में जिलों की संख्या कितनी थी, 25 थी। एक पॉइंट याद हुआ कि राजस्थान के एकीकरण से पहले, राजस्थान के एकीकरण से पहले या 1948 से पहले राजस्थान में जिलों की संख्या वो 25 थी। लेकिन राजस्थान के एकीकरण से पहले या 1948 से पहले राजस्थान में यदि हम संभाग की बात करते तो संभागों की संख्या कितनी थी, 5 थी। मित्रों याद रखिए, राजस्थान के एकीकरण के पहले यानी राजस्थान में संभागों की संख्या वो तो 5 थी और राजस्थान में जिलों की संख्या कितनी थी, 25 थी। लेकिन आज हम वर्तमान की बात करते हैं तो वर्तमान राजस्थान में आप ये देखोगे कि वर्तमान राजस्थान में जिलों की संख्या है वो तो है 33 और राजस्थान में संभागों की संख्या हो गई है 7, यानी 33 तो आपके पास जिले हैं और आपके सामने राजस्थान में 7 क्या है, संभाग है। अब यहां से ये जिले और यहां से संभागों की स्थिति को हम यहां से देख लेते हैं। तो देखिए इसका भी आप यहां से स्क्रीनशॉट ले लें, इसका भी स्क्रीनशॉट ले लें, ले लिया स्क्रीनशॉट। चलिए मित्रों आगे बात करते हैं, लेकिन मित्रों आप वीडियो को साथ के साथ शेयर जरूर करें और अभी तक आप इस चैनल पर नए हैं तो अभी आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब जरूर कर लें, ताकि यहां से कोई भी वीडियो अपलोड किया जाएगा उसका पहला नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। अब मित्रों यहां से देखो आपके सामने राजस्थान के एकीकरण से पहले देखिए दोनों बातें मैं आपको एक साथ क्लियर करवा रहा हूं, यानी राजस्थान का एकीकरण, एकीकरण। एकीकरण से पहले की बात करें तो राजस्थान के एकीकरण से पहले यानी जिलों की संख्या तो आपके सामने कितनी थी, तो यहां पर तो आपको याद रखना है 25, यानी एकीकरण से पहले जिलों की संख्या कितनी थी, 25 जिले थे। और संभागों की बात करते तो उस समय संभागों की संख्या कितनी थी, तो यहां पर आपको याद रखनी है 5, यानी उस समय 25 जिले और 5 संभाग थे। आज वर्तमान में या एकीकरण के बाद देखिए कितनी हो गई है, तो 25 से जिले तो बढ़कर आज वर्तमान में हो गए 33 और 5 संभाग से बढ़कर के राजस्थान में संभाग हो गए 7। अब यहां से पहले देखिए हम संभाग को देखें या जिलों को देखें तो दोनों हमें ये पढ़ने हैं, कोई भी आप एक को पहले पढ़ लीजिए। अगर यहां से देखिए 5 संभाग आप देखोगे तो उस समय 5 संभाग कौन कौन से थे, तो सबसे पहला संभाग आपको याद रखना यहां से जयपुर संभाग। कौन सा संभाग याद रखना आपको, जयपुर संभाग। उसके बाद में देखिए आपके सामने दूसरा संभाग है आपके सामने उदयपुर संभाग। उदयपुर के बाद भी मित्रों आपके सामने है बीकानेर संभाग। और उसके बाद में चौथे नंबर पे है आपके सामने जोधपुर संभाग। और उसके बाद भी पांचवें नंबर पे है आपके सामने कोटा संभाग। तो राजस्थान के एकीकरण से पहले राजस्थान में जिल संभागों की संख्या वो कितनी थी, 5 थी। जयपुर, उदयपुर, जयपुर, उदयपुर, बीकानेर, जोधपुर, कोटा। अब यहां से देखिए 5 संभाग है, इन 5 संभागों को पहले यहां से याद कीजिए। 5 संभागों को यहां से याद करोगे तो यहां से आप एक प्यारा सा सूत्र याद रखोगे और वो सूत्र है आपके सामने देखिएगा जाऊ बीजों को। क्या है, जाऊ बीजों को। तो जाऊ बीजों को से आप ध्यान रखोगे तो जय का मतलब मित्रों देखो जयपुर, ऊ का मतलब यहां से देखो उदयपुर, बी का मतलब यहां से देखो बीकानेर, जो का मतलब यहां से देखो जोधपुर और को का मतलब यहां से देखो कोटा। तो यानी यहां से आपको ये जाऊ बीजों को ये जऊ बीजों को सूत्र आपको यहां से याद करना मित्रों। और जऊ बीजों को से आप जयपुर, उदयपुर, बीकानेर, जोधपुर, कोटा ये 5 संभाग आप यहां से याद कर सकते हो। यानी एकीकरण से पहले ये 5 ही संभाग थे। उसके बाद में देखिए जो छठा जो संभाग आया था वो छठा संभाग आपके सामने कौन सा आया था, तो याद रखना मित्रों आपके सामने अजमेर। कौन सा संभाग आया, अजमेर। इस अजमेर संभाग का जो गठन होता है वो 1 नवंबर 1956 को होता है।
एक नवंबर 1956 को यानी अजमेर जो संभाग है ये छठा संभाग के रूप में अस्तित्व में आ चुका था। इसका गठन एक नवंबर 1956 को हुआ, लेकिन इसकी जो अधिसूचना है वो जारी की गई थी आपके सामने 26 जनवरी उन्नीस सौ सत्तासी को। उन्नीस, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ सत्तासी को अजमेर जो संभाग है उनकी अधिसूचना वो जारी कर दी। फिर वर्तमान में देखिए सात संभाग है, तो सातवां जो संभाग बना मित्रों वो संभाग आपके सामने कौन सा बना? भरतपुर। ये भरतपुर संभाग का जो गठन है वो आपके सामने देखो कब हुआ, तो याद रखना है 4 जून 2005 को। 4 जून 2005 को भरतपुर संभाग बना था और ये सातवां संभाग बना था। तो मित्रों ये तो हो गई आपके सामने संभागों की यहां से स्थिति। इनका भी आप यहां से स्क्रीनशॉट ले लें। स्क्रीनशॉट ले लिया। फिर यहां से देखिए आगे हम बात करते हैं मित्रों कि राजस्थान में जिलों की क्या स्थितियां थी। जिलों की स्थितियां हम देखें तो जिलों की स्थिति देखिए क्या थी। एकीकरण से पहले जिलों की संख्या 25 थी और आज आपके सामने 33 है। तो यहां पर आप सबसे पहले देखिए 25 जिले के बाद में जो 26वां जिला बना, कौन सा जिला? 26वां जिला। वो 26वां जिला देखिए आपके सामने कौन सा बनता। तो यहां पर मित्रों आप याद रखिएगा राजस्थान का जो अजमेर जिला है ये 26वां जिला बनता है। और उसके बाद में 27वें जिले की बात करते हैं तो 27वां जिला देखिए आपके सामने कौन सा बनता है। तो यहां से आप अजमेर के बाद में 27वां जिला याद रखोगे धौलपुर। कौन सा जिला याद रखोगे? धौलपुर। उसके बाद में 28वां जिला, 28वां जिला, उसके बाद में 29वां जिला और उसके बाद में 30वां जिला। यहां से मित्रों ध्यान दीजिए, सत्ताईसवां जिला धौलपुर था, फिर 28वां, 29वां, 30वां जिला देखिए आपके सामने कौन से बनते हैं। तो यहां पर आप ध्यान रखिएगा, यानी यहां पर आपके सामने देखिए 28वां जिला बनता है 12, और 12 के बाद में देखिए यहां पर बनता है आपके सामने 29वां दौसा, और उसके बाद में 30वां जिला बन जाता है आपके सामने राजसमंद। तो यहां से तीन जिले एक साथ आ रहे हैं, 28वां, 29वां, 30वां, 12, दौसा, राजसमंद। उसके बाद में मित्रों यहां से हम 31वें जिले की बात करते हैं तो 31वां जिला कौन सा बना था? हनुमानगढ़। कौन सा जिला बना? हनुमानगढ़।
ये हनुमानगढ़ जिला बन गया। उसके बाद में बत्तीसवां जिला आपके सामने देखिए कौन सा बनता है, तो यहां पर आपके सामने मित्रों आ जाएगा करौली। और बत्तीसवें जिले के बाद में तैतीसवां जो जिला आपके सामने बना था वो जिला आपके सामने कौन सा बना? प्रतापगढ़ जिला। कौन सा जिला बना? प्रतापगढ़ जिला। तो यानी कहने का मतलब ये हुआ कि राजस्थान एकीकरण से पहले, राजस्थान एकीकरण से पहले जिलों की संख्या तो थी 25, लेकिन जो आपके सामने 26वां जिला वो कौन सा बना? अजमेर। 27वां जिला कौन सा बना? धौलपुर। 28वां जिला कौन सा बना? बारा। उनतीसवां जिला कौन सा बना? दौसा। 30वां जिला कौन सा बना? राजसमंद। 31वां जिला कौन सा बना? हनुमानगढ़। 32वां जिला कौन सा बना? करौली। और 33वां जिला आपके सामने कौन सा बना? प्रतापगढ़। तो ये यहां पर आपके सामने 33 जिले हैं वो बन रहे। लेकिन मित्रों जब 26वां जिला आप देखोगे अजमेर, तो इसका गठन देखिए कब होता है, तो याद रखना 1 नवंबर 1956 को होता है। कब होता है? 1 नवंबर 1956 को। उसके बाद में जो 27वां जिला जो धौलपुर है, इसका गठन देखिए कब होता है, तो यहां पर आप मित्रों याद रखना 1 अप्रैल 1982 को, 1 अप्रैल 1982 को। फिर यहां से देखिए बारां, दौसा और राजसमंद, इनका गठन एक साथ होता है मित्रों आपके सामने 10 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यानवे को, 10 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यानवे। मित्रों याद रखिए 10 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यानवे। तो यहां पर 10 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यानवे को देखिए यहां पर तीन जिले एक साथ बनते, तीन जिले यहां पर एक साथ बनते हैं 10 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यानवे, 10 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यानवे को। यहां से ध्यान रखिए 10 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यानवे। उसके बाद में हनुमानगढ़ जिले का जो गठन होता है वो कब होता है, तो याद रखना 12 जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे को, 12 जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे को। और करौली जिले का जो गठन होता है वो कब होता है, तो याद रखिए मित्रों 19 जुलाई उन्नीस सौ सत्तानवे को, 19 जुलाई उन्नीस सौ सत्तानवे को। और प्रतापगढ़ जिले का जो गठन होता है वो कब होता है, 26 जनवरी 2008 को। मित्रों याद रखिए 26 जनवरी 2008। अब यहां से हमने क्या क्या पढ़ा, यहां से हमने ये पढ़ा कि राजस्थान के एकीकरण से पहले जिलों की संख्या थी वो तो कितनी थी, तो यहां पर मैंने कहा 25 थी। छब्बीसवां जिला देखो कौन सा बन गया, छब्बीसवां जिला आपके सामने देखो कौन सा बन गया, तो छब्बीसवां जिला आपके सामने अजमेर बन रहा है। और ये छब्बीसवां जिला अजमेर का गठन होता कब, 1 नवंबर 1956 को। उसके बाद में राजस्थान का 27वां जिला कौन सा बनता, धौलपुर। धौलपुर जिले का गठन देखिए कब होता है, तो यहां पर आप ध्यान रखिए 15 अप्रैल 1982 को। फिर 28वां जिला देखिए आपके सामने कौन सा बनता है, उनतीसवां कौन सा है और 30वां कौन सा। एक साथ तीनों जिले याद रखिए, बारह, दौसा, राजसमंद, या फिर ऐसे याद रखो इनको कि यहां पर तीन जिले एक साथ बने थे और उनका नाम आप याद से याद रखेंगे दो बारह। क्या याद रखोगे, यहां से दिखाई दे रहा है क्या आपको? अगर नहीं दिखाई दे रहा तो मैं यहां पर लिख रहा हूं दो बारह, दो बारह, यानी दो बारह का मतलब दौसा, उसके बाद में बारह और उसके बाद में राजसमंद। इनका गठन एक साथ आपके सामने 10 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यानवे को होता है। फिर यहां से देखिए इकतीसवां जिला है वो हनुमानगढ़ जिला बना। हनुमानगढ़ जिले का जो गठन है वो आपके सामने 12 जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे को होता है। और उसके बाद में बत्तीसवां जिला आपके सामने करौली है, जिनका गठन 19 जुलाई आपके सामने उन्नीस सौ सत्तानवे को होता है। और उसके बाद में देखो यहां पर है तैतीसवां जिला, और तैतीसवां जिला कौन सा, प्रतापगढ़। प्रतापगढ़ जिले का जो गठन है वो आपके सामने 26 जनवरी 2008 को होता है। मित्रों 26 जनवरी 2008 को राजस्थान का तैतीसवां जिला बना प्रतापगढ़ जिला, जो राजस्थान का आप कह सकते हैं नवीनतम जिला। राजस्थान का जो नवीनतम जिला है वो तैतीसवां जिला है प्रतापगढ़ जिला, जिसका गठन 26 जनवरी 2008 को हुआ था। इतनी बातें आपने यहां से याद की। अब देखो दोस्तों यहां से आपको ये सारी की सारी चीजें मैं याद यहीं पर करवा देता हूं। यहां पर ही आपके सामने देखिए इनको सारी की सारी को यहां से याद करवा देता हूं। मित्रों यहां से आप ये देखिए छब्बीसवां जिला से लेकर के अब तैतीसवें जिले तक, यानी यहां से छब्बीसवें जिले से लेकर के आप यहां पर देखिए तैतीसवें जिले तक आप इनको क्रम से देखिए यहां से जिलों को याद कर सकते हो। और यहां पर आपको याद करने के लिए देखिए यहां से एक सूत्र मिलेगा और वो सूत्र है आपके सामने देखिए आज, आज धुल्लू बाबा, आज धुल्लू बाबा दो राज, दो राज हमें करो प्रदान। देखो मित्रों, यहां से आपके सामने जो सूत्र आ रहा है वो सूत्र देखिए कौन सा है। तो यहां से देखा हमने कि आज धोलू बाबा, देखिए आज धोलू बाबा दो राज हमें करो प्रदान। तो यहां से सूत्र है आपके सामने, आज धोलू बाबा दो राज हमें करो प्रदान। तो आज धोलू बाबा दो राज हमें करो प्रदान, इस सूत्र के माध्यम से आप राजस्थान के 26वें जिले से लेकर के आप 33वें जिले तक जिलों का क्रम याद कर सकते हो। देखिए कैसे आप याद करोगे, तो यहां पर देखिए सबसे पहले लिखा है आज। आज का मतलब यहां से आप करोगे अजमेर। उसके बाद में लिखा है धोलू। धोलू का मतलब यहां से धोलू से धूल, धूल से हो जाएगा धौलपुर। फिर लिखा देखिए बाबा, बाबा का मतलब यहां से बाबा से करना है बारह। फिर लिखा है दो, दो का मतलब यहां से करना है दौसा। फिर यहां लिखा राज, राज का मतलब आपको करना राजसमंद। फिर हमें, हमें का मतलब आपको करना हनुमानगढ़। फिर करो, करो का मतलब आपको करना करौली। प्रधान का मतलब आपको करना प्रतापगढ़। तो मित्रों इस एक सूत्र के माध्यम से आपके सामने देखिए कितनी आपके सामने स्थिति एक साथ याद हो गई। ये 25वें जिले के बाद में 26वें जिले से लेकर के 33वें जिले तक आपका ये क्रम ऐसा का ऐसा याद हो गया कि आज दोलू बाबा दो राज हमें करो प्रदान। आप दो बार बोलोगे कि आज दोलू बाबा दो राज हमें करो प्रदान। तो इस सूत्र के आधार पर आप राजस्थान के 26वें जिले से लेकर के 33वें जिले तक आपका ये क्रम रहेगा। मित्रों जहां आवश्यकता होगी वहां आपको सूत्र भी मिलेगा और जहां पर आपको डायग्राम की आवश्यकता होगी वहां डायग्राम भी मिलेगा और समझाने के लिए आपके सामने जो तरीका है वो भी आपके लिए यहां से मिलेगा। तो यहाँ पर सूत्र है वो भी बहुत सारे मिलेंगे, तरीका आपको बहुत ही अच्छा मिलेगा और उसके साथ साथ आपको यहाँ याद करवाने का तरीका है वो भी दिया जाएगा। तो आप बने रहिएगा इस वीडियो के साथ, लगातार आप इस वीडियो को देखते रहें। अब देखिए यहां से आपके सामने आगे की जब स्थिति को देखें तो यहां से देखिए आपके सामने ये राजस्थान का नवीनतम जिला है जो प्रतापगढ़ जिला। इस प्रतापगढ़ जिले का आप देखिए यहां से जब गठन देखोगे तो मैंने कहा कि 26 जनवरी 2008 को राजस्थान के प्रतापगढ़ जिले का गठन होता है। तो यहां से देखिए लास्ट में जो आपके सामने जिला आ रहा है वो प्रतापगढ़ है।
कौन सा जिला है? प्रतापगढ़ जिला है। अभी सारे के सारे स्टूडेंट जो राजस्थान पुलिस की तैयारी कर रहे हैं वो बच्चे इस चीज को ध्यान से सुनेंगे और ध्यान से समझेंगे। ये इंपॉर्टेंट बातें आने वाली है भाई दोस्तों। यहां से प्रतापगढ़ जिले के बारे में बता रहा हूं, लगातार यहां से प्रश्न बार बार आ रहे हैं, तो इस चीज को आप पढ़ करके जरूर जाएं। यहां से ध्यान से समझिएगा कि प्रतापगढ़ जिला है ये राजस्थान का, देखिए आपके सामने ये नवीनतम जिला है, राजस्थान का नवीनतम जिला है। और ये नवीनतम जिला कौन से क्रम पे आ रहा है? तैतीसवें जिले के रूप में आ रहा है। इस प्रतापगढ़ जिले का जो गठन है वो गठन देखो कब हुआ था, तो यहां पर याद रखना 26 जनवरी 2008 को हुआ था। 26 जनवरी 2008 को हुआ था। किसके समय हुआ था? तो यहां पर आप याद रखें वसुंधरा राजे के समय। किसके समय हुआ था? वसुंधरा राजे के समय। कौन सी कमेटी के आधार पर देखिए इसका गठन हुआ था? तो कमेटी आप मित्रों यहां से याद रखना परमेश्वर चंद्र कमेटी, यानी जो परमेश्वर चंद्र जो कमेटी है, इस परमेश्वर चंद्र कमेटी के आधार पर यानी राजस्थान के नवीनतम जिले प्रतापगढ़ जिले का गठन होता। मित्रों ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है, यहां से ध्यान दीजिए कि राजस्थान का जो तैतीसवां जिला जो प्रतापगढ़ जिला है, जिसका गठन 26 जनवरी 2008 को हुआ था, इसका गठन किसके समय हुआ था? वसुंधरा राजे के समय हुआ था। और कौन सी कमेटी के आधार पर हुआ था? तो मित्रों याद रखना परमेश्वर चंद्र जो कमेटी है, इस कमेटी के आधार पर राजस्थान के नवीनतम जिले का गठन होता है, प्रतापगढ़ जिले का गठन होता है। उसके बाद में देखिएगा कि जब प्रतापगढ़ जिले का गठन होता है तो वो गठन आपके सामने देखिए पांच तहसीलों से मिलकर के होता है। कितनी तहसीलों से? पांच तहसीलों से। और पांच तहसीलों में आपके सामने तीन जिले को इसमें मिलाया जाता है। देखिए तीन जिलों को और पांच तहसीलों को मिलाकर के आपके सामने प्रतापगढ़ जिले का देखिए यहां से क्या किया गया है, गठन किया गया है। तो यहां से देखिए तीन जिले और आपके सामने पांच तहसील है कौन कौन से, पहले आप इनका स्क्रीनशॉट ले लें, स्क्रीनशॉट ले लें आप इसका, और उसके बाद में मैं आपको इस पांच तहसील और तीन जिलों के बारे में बता देता हूं। देखो मित्रों यहां से आप ये देखो, यहां से मित्रों आप ये देखो कि राजस्थान का जो प्रतापगढ़ जिला है उस प्रतापगढ़ जिले का देखिए जो गठन होता है वो किस प्रकार से होता है। देखिएगा ये मान लेते हैं कि यहां पर आपके सामने ये राजस्थान है, यहां से मित्रों आपके सामने देखिए ये राजस्थान का मानचित्र है और इस मानचित्र में अभी आप ये देखोगे कि यहाँ इसमें प्रतापगढ़ जिला है वो है कहां पर। तो प्रतापगढ़ जिले की जब आप स्थिति को देखोगे तो प्रतापगढ़ जिला देखिए आपको यहां पर मिलेगा। यहां पर आपके सामने जिला कौन सा मिलेगा? प्रतापगढ़ जिला मिलेगा, जो राजस्थान का नवीनतम जिला है, तैतीसवां जिला है। ठीक है, ये तैतीसवां जिला है प्रतापगढ़ जिला। इसका गठन मैंने कहा कि तीन जिले और पांच तहसीलों से मिलकर के हुआ है। तो ये तो गया आपके सामने देखो यहां पर प्रतापगढ़, और इस प्रतापगढ़ से ऊपर आप यहां देखोगे तो यहां पर आपको देखो एक जिला मिलेगा, यहां पर इस तरीके से आपको चित्तौड़गढ़। यहां पर कौन सा जिला मिलेगा आपको? यहां से चित्तौड़गढ़ जिला मिलेगा। और चित्तौड़गढ़ जिले से नीचे या प्रतापगढ़ से नीचे आप देखोगे तो यहां पर आपको बांसवाड़ा जिला मिलेगा, और बांसवाड़ा से ऊपर यहां आपको देखो डूंगरपुर जिला, और डूंगरपुर से इधर आप देखोगे तो यहां उदयपुर जिला मिलेगा। लेकिन ध्यान से देखिएगा, इस पॉइंट को ध्यान से समझिएगा, यानी यहां पर जब आप ये देखोगे, यहां पर आप ये देखोगे तो देखो यहां पर तो बांसवाड़ा जिला है, यहां पर चित्तौड़गढ़ जिला और यहां पर उदयपुर है, और ये आपके सामने देखो प्रतापगढ़ जिला। तो प्रतापगढ़ जिले का जो गठन होता है वो गठन आपके सामने देखो एक तो चित्तौड़गढ़ जिले से होता है। कौन से जिले से होता है? चित्तौड़गढ़ जिले से होता है। उसके बाद में दूसरा जिला आपके सामने देखो बांसवाड़ा जिला आता है। कौन सा जिला आता? बांसवाड़ा। और बांसवाड़ा के बाद में आपके सामने जिला आता कौन सा? उदयपुर जिला। तो यानी यहां पर चित्तौड़गढ़, बांसवाड़ा और उदयपुर है, इन तीन जिलों के मिलने से आपके सामने प्रतापगढ़ जिले का मित्रों क्या हुआ है? गठन हुआ है। क्या हुआ है? गठन हुआ है। अब यहां से थोड़ा सा वापस समझिएगा, यहां से आप देखिए वापस समझिएगा, यहां से वापस समझिएगा कि जब हम देखिए यहां से प्रतापगढ़ जिले को देखते हैं, प्रतापगढ़ जिले को देखते हैं तो इनकी स्थिति देखिए यहां पर तीन जिलों से हो रही है, और मैंने कहा कि पांच तहसीलों के योग से या पांच तहसीलों के मिलने से प्रतापगढ़ जिले का गठन हुआ। अब यहां पर पांच देखिए आपके सामने देखिए जो तहसील थी वो कौन कौन सी थी, तो सबसे पहले तहसील है आपके सामने प्रतापगढ़ तहसील। कौन सी तहसील? प्रतापगढ़ तहसील। उसके बाद में दूसरी तहसील की बात करते हैं तो वो तहसील आती है आपके सामने अरनोद तहसील। कौन सी आती है? अरनोद तहसील। अरनोद के बाद में तीसरी तहसील की बात करते हैं तो वो तहसील आती है आपके सामने छोटी सादड़ी।
कौन सी तहसील आती है? छोटी सादड़ी। और छोटी सादड़ी के बाद में चौथी जो तहसील आती है उस तहसील का नाम है पीपल खूंट। कौन सी तहसील है? पीपल खूंट। और पांचवी जो तहसील है उस तहसील का नाम है मित्रों आपके सामने दरियावाद। ये प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है भाई, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। यहां से हर बार राजस्थान पुलिस की एग्जाम में यहां से प्रश्न पूछा जाता है और पिछली से पिछली जो एग्जाम हुई थी उसमें भी यहां से प्रश्न पूछा गया था। जो स्टूडेंट राजस्थान पुलिस की यहां से तैयारी कर रहे हैं वो इस पर थोड़ा सा फोकस याद करें, फोकस करके यहां से इन बातों को याद रखें। यहां पर देखिए मित्रों आपके सामने देखिए तहसील कितनी आई, पांच तहसील। एक तो प्रतापगढ़ तहसील आई, एक अरनोद तहसील आई, एक छोटी सादड़ी, एक आई पीपल खूंट और एक आई धरियावाद। इन पांच तहसीलों के मिलने से, इन पांच तहसीलों के मिलने से देखिए आपकी यहां प्रतापगढ़ जिले का गठन होता है, प्रतापगढ़ जिले का गठन होता है। अब ये प्रतापगढ़ तहसील है, ये राजस्थान के कौन से जिले से संबंधित है? तो याद रखना ये चित्तौड़गढ़ से ली गई। अरनोद की बात करते हैं तो अरनोद है ये भी आपके सामने कहां से ली गई? चित्तौड़गढ़ से ली गई। और छोटी सादड़ी है ये भी आपके सामने राजस्थान में कहां से ली गई? चित्तौड़गढ़ से। तो मित्रों यहां से आप ये ध्यान रखें कि राजस्थान के चित्तौड़गढ़ जिले से देखिए आपके सामने तीन तहसीलें ली गई, एक प्रतापगढ़, एक अरनोद, एक छोटी सादड़ी। उसके बाद में जो पीपलखूंट जो तहसील है, ये पीपलखूंट तहसील राजस्थान के कौन से जिले से ली गई? बांसवाड़ा जिले से ली गई। कौन से जिले से ली गई? बांसवाड़ा जिले से। उसके बाद में दरियावाद की बात करते हैं तो दरियावाद तहसील देखिए कहां से ली गई है, तब आपको याद रखना उदयपुर से ली गई है। कहां से ली गई है? उदयपुर से। तो यानी पीपल खूंट है ये बांसवाड़ा से ले ली गई, दरियावाद है ये आपके सामने देखिए उदयपुर से ली गई है, और पीपल खूंट आपके सामने यहां बांसवाड़ा से ली गई। लेकिन प्रतापगढ़ तहसील, अरनोद तहसील, छोटी सादड़ी ये आपके सामने देखो चित्तौड़गढ़ जिले से ली गई। तो यहां से चित्तौड़गढ़ हो गया, यहां से आपका बांसवाड़ा हो गया, यहां से उदयपुर। तो इन तीन जिलों के मिलने से देखिए यहां से आपके सामने प्रतापगढ़ जिले का गठन होता है, यहां से प्रतापगढ़ जिले का गठन होता है मित्रों। तो ये बात भी आपको यहां से याद रखनी है। तो ये टॉपिक देखिए मित्रों यहां से आपका ये कंप्लीट हुआ है और आगे हम देखिए नेक्स्ट वीडियो में हम चर्चा करेंगे राजस्थान की स्थलीय सीमा की, कि यहां पर राजस्थान किस किस के साथ स्थलीय सीमा बनाता है।
जिसमें आपकी अंतरराष्ट्रीय सीमा भी रहेगी, अंतरराज्य सीमा भी रहेगी। तो आप लोग इस चैनल के साथ में आप इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से यहां पर बने रहिएगा। आपको यहां से देखिए ऐसे के ऐसे वीडियो है वो बार-बार मिलते रहेंगे। तो दोस्तों यहां से आपकी तैयारी है वो कैसी चल रही है आप कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको जितनी चीजें यहां से पढ़ाई जा रही है वो चीजें आपके समझ में आ रही है या नहीं आ रही है, तो कमेंट जरूर करें। और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज आप पहले इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, ताकि यहां से जो भी वीडियो अपलोड होगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिलेगा। क्योंकि दोस्तों अगर आप यहां से तैयारी कर रहे हैं तो आपको यहां से बहुत ज्यादा फायदा मिलने वाला, बहुत ज्यादा फायदा मिलने वाला है। आपके जो प्रश्न है वो ऐसे के ऐसे देखिए सही होंगे, आपके पूरे प्रश्न यहां से सही होंगे, एक एक आपकी यहां से स्थिति को आपको देखिए समझाया जाएगा और आपका हर एक एक टॉपिक है वो एकदम क्लियर तरीके से समझाया जाएगा। तो आप इस चैनल के साथ में बने रहिएगा, ठीक है। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप बने रहिएगा, ठीक है दोस्तों, थैंक यू.